स्टूडेंट, फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए बोर्ड प्रैक्टिकल 2022 में पूछे जाने वाले मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन तथा जो बनाने वाला फिगर है, सबसे सरल फिगर जो आप बना लेंगे उसके पूछे जाने वाले सभी क्वेश्चन भी बता पाएंगे। तो उस हिसाब से हम आपके लिए फिगर लेकर आए। ये फिगर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। यदि आपने ये फिगर बनाया तो आपको पूरे 30 में से 30 नंबर जरूर मिलेंगे प्रैक्टिकल परीक्षा में। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो सबसे सरल आपकी केमिस्ट्री में, कक्षा 12वीं केमिस्ट्री रसायन विज्ञान में सबसे सरल जो फिगर है वो आपका लेकर आए हम, और आपको बहुत आसानी होने वाली है इसे बनाने में। यदि आपने एक बार बना लिया तो इस, आप इसको आंख मीच कर भी बना सकते हैं। तो हमारा फिगर है आज का गोल्ड सॉल बनाने की ब्रेडिग आर्क विधि। तो हम आपको बताएंगे गोल्ड सॉल बनाने की ब्रेडिग आर्क विधि, जो आपकी बोर्ड प्रैक्टिकल परीक्षा में बहुत ही उपयोगी होने वाला है। ये आपके बोर्ड प्रैक्टिकल परीक्षा में आपको ये चार्ट में बना लीजिएगा और इसे बनाने से आपको बहुत आसान से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसके आप सारे आंसर भी दे सकते हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो इसको बनाएंगे, देख लीजिए कैसे किस प्रकार बनाते हैं। तो एक पात्र लेते हैं बड़ा सा, जो ये बड़ा सा पात्र है, और इसमें ये जो अंडे आकार में भरे गए हैं इसे बोलते हैं शीतलन मिश्रण। जिस प्रकार बर्फ़ हो सकती है या और कुछ हो सकता है जो ठंडा पहुंचाता है, शीतलक या ठंडक, बर्फ़ हो सकती है या कुछ ठंडी पदार्थ भी मिलाए जा सकते हैं। इसे बोलते हैं परिक्षेपण माध्यम। ये छोटा जो फ्लैक्स लिया गया है इसे बोलते हैं परिक्षेपण माध्यम। और ये जो, ये जो दो हैं इन्हें बोलते हैं इलेक्ट्रोड। ये धातु के इलेक्ट्रोड हैं। ये क्या है? ये धातु के इलेक्ट्रोड हैं। ये जो ऊपर हैं दो बैटरियों से जोड़ा गया है धातु के इलेक्ट्रोडों को, इनके मध्य बहुत अधिक ताप उत्पन्न किया जाता है। इस विधि में गोल्ड सॉल बनाने की ब्रेडिंग विधि में क्या किया क्या जाता है, इस विधि में इसकी देख लेते हैं पूरी बनाने की विधि क्या है। तो ब्रेडिग आर्क, आप फिगर तो बहुत आसान है, यदि आपने एक बार अच्छे से देख भी लिया तो आप इसको दोबारा बना सकते हैं। तो देख लीजिए, इसे बोलते हैं शीतलन मिश्रण, इसे बोलते हैं परिक्षेपण माध्यम। ये क्या है? इलेक्ट्रोड। आपको जब फिगर बनाते हैं तो उनके बारे में जिस जिस चीज़ का उपयोग होता है। और ये क्या है हमारा पात्र।
तो उन चीज़ों के बारे में भी लिखना होता है। इलेक्ट्रोड है, बैटरी है, शीतलन मिश्रण है, परिक्षेपण माध्यम है। अब इससे जब हम गोल्ड सॉल्व बनाएंगे, जो आपका प्रैक्टिकल चार्ट होगा उसमें यदि ये बनाते हैं तो इससे प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे। तो इसे बनाने की विधि क्या है? इस विधि में परिक्षेपण माध्यम में उपस्थित धातु के दो इलेक्ट्रोडों, तो परिक्षेपण माध्यम क्या है हमारा? परिक्षेपण माध्यम ये है, धातु के दो इलेक्ट्रोड ये हैं, ये धातु के दो इलेक्ट्रोड हैं। धातु के इलेक्ट्रोडों के मध्य विद्युत आर्क उत्पन्न किया जाता है। विद्युत आर्क मतलब जब दो साइड से बिजली उत्पन्न की जाती तो तार बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, विद्युत आर्क उत्पन्न किया जाता है। परिक्षेपण को शीतलन मिश्रण के द्वारा ठंडा किया जाता है। ये जो शीतलन मिश्रण है, जब ये अंदर का परिक्षेपण माध्यम गर्म हो जाता है तो नीचे से शीतलन द्वारा इसे ठंडा किया जाता है। ठंडा करते हैं। आर्क से उत्पन्न ताप, आर्क से अधिक ताप उत्पन्न होता है जो थोड़ी सी धातु को वाष्पित कर देता है तथा यह वाष्प संघनित होकर कोलाइडी आकार के कण बनाती है। इस प्रकार से बने कोलाइडी कण माध्यम के परिक्षिप्त अवस्था में रहकर धातु सॉल बनाते हैं। तो क्या होता है इस विधि में? इस विधि में बहुत अत्यधिक ताप उत्पन्न किया जाता है, दो बैटरियों से जोड़ा जाता है तो इन दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य बहुत अत्यधिक ताप उत्पन्न किया जाता है। जब ताप उत्पन्न होता है तो ये बहुत अत्यधिक गर्म हो जाती है, गर्म हो जाती है तो कुछ धातु अवक्षेपित हो जाती है, कुछ धातु अवक्षेपित हो जाती है तो शीतलन के कारण जमकर नीचे आ जाती है। क्या हो जाती है? जमकर नीचे आ जाती है और कोलाइडी कणों के आकार में विभक्त हो जाती है, जिससे एक ये सॉल बनाती है जिसे गोल्डन सॉल कहते हैं। तो ये था आपका सबसे सिंपल और सबसे सरल गोल्ड सॉल बनाने की ब्रेडिग आर्क विधि। यदि आपने बोर्ड प्रैक्टिकल परीक्षा कक्षा 12वीं रसायन विज्ञान के प्रैक्टिकल चार्ट में यदि गोल्ड सॉल बनाने की विधि लिखी और बनाई, फिगर बनाए, तो उससे पूछा जाएगा आप इसमें इसमें कैसे गोल्ड सॉल बनाया जाता है। तो इसमें बताएंगे हम दो पात्र लेते हैं, एक बड़ा पात्र होता है जिसे शीतलन मिश्रण भरते हैं और एक छोटा सा पात्र होता है जिसमें परिक्षेपण माध्यम भरते हैं। छोटे पात्र में दो धातु के इलेक्ट्रोड लगाते हैं और उन धातु के इलेक्ट्रोडों को दो बैटरियों से जोड़ते हैं। तो क्या होता है, सबसे पहले एक बड़ा पात्र लेते हैं, उसमें शीतलन मिश्रण भरते हैं, एक छोटा सा पात्र लेते हैं, उसमें परिक्षेपण माध्यम डालते हैं। परिक्षेपण माध्यम के अंदर धातु के दो इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, उनमें बहुत अत्यधिक ताप विद्युत आर्क उत्पन्न करते हैं, जिससे धातु के कुछ अवक्षेपित हो जाती है, जिससे वो नीचे तली पर जाकर जम जाती है। शीतलन के कारण ठंडा होकर तली पर जम जाती है और इस धातु के जो टूटे हुए कण हैं यह कोलाइडी विलयन के कणों के आकार में विभक्त हो जाते हैं। इस प्रकार का बना हुआ जो नीचे सॉल बन जाता है उसे गोल्डन सॉल कहते हैं। ये थी आपकी गोल्डन सॉल बनाने की ब्रेडिग आर्क विधि। ये आपको बहुत सिंपल विधि है और इसको बनाने में आपको कोई भी परेशानी भी नहीं होगी। इसकी क्रिया भी विधि भी बहुत सरल है। तो इस क्रिया विधि क्या है, इस विधि में परिक्षेपण माध्यम में उपस्थित धातु के दो इलेक्ट्रोडों के मध्य विद्युत आर्क उत्पन्न किया जाता है। दो इलेक्ट्रोड होंगे, जब दोनों साइड से बिजली से गर्म किया जाएगा तो बहुत अत्यधिक उत्पन्न हो जाता है, तो वो भंगुर हो जाती है, टूटने जाती है थोड़ी बहुत। तो परिक्षेपण माध्यम को शीतलन मिश्रण के द्वारा ठंडा करते हैं। आर्क से अत्यधिक ताप उत्पन्न होता है जो थोड़ी सी धातु को वाष्पित कर देता है तथा यह वाष्प संघनित होकर कोलाइडी आकार के कण बनाती है। इस प्रकार से बने कोलाइडी कण माध्यम में परिक्षिप्त अवस्था में रहकर धातु सॉल बनाते हैं। तो ये थी हमारी ब्रेडिग आर्क विधि। यदि आपने ये विधि बनाई और ये फिगर बनाया तो आपको पूरे तीस नंबर जरूर मिलेंगे। यदि वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। धन्यवाद स्टूडेंट।